नमस्कार, जोहार, आप देख रहे हैं समाधान इंडिया और आज हम मौजूद हैं देवघर ज़िले में। देवघर ज़िले में हम जहां मौजूद हैं उसकी तस्वीर आज से कुछ महीने पहले यानी 10 अप्रैल को आपने देश के तमाम उस मीडिया चैनल के माध्यम से इसकी तस्वीर देखी होगी जिसने दिल दहला दिया था। दरअसल ये जो तस्वीर है ये है देवघर से सटे जब एक घोरमोरा जगह पड़ता है, ये जगह है त्रिकुट पहाड़ का और ये एक ज़बरदस्त एक तरीके से पर्यटन स्थल के रूप में जाना जाता है। साथ ही यहाँ एक प्राचीन मंदिर भी है जिसको लेकर के भी लोग काफ़ी संख्या में यहाँ आते हैं। और ये खबर आप ज़रूर सुने होंगे। मेरे पीछे आप जो तस्वीर देख रहे हैं, आप थोड़ा इधर भी देख सकते हैं, ये रोपवे की तस्वीर है जो त्रिकुट पहाड़ में ये रोपवे जो है आ, कई तरह के सवालों के साथ और तीन लोगों के मौत का एक तरीके से जिम्मेवार बना। और आ, जब रेस्क्यू हुआ तो तकरीबन 46 लोगों की जान जो है इस रोपवे के माध्यम से हालांकि लोगों को बचाई गई थी। आप देख सकते हैं कि ये वो रोपवे है और ये रोपवे कुछ इस तरीके से यहाँ पर है। और ये जो आप ऊपर थोड़ा सा अपने सहयोगी से कहेंगे ऊपर दिखाइए, और ऊपर देख सकते हैं कि कुछ ऊपर जो है तकरीबन 2000 फीट जो है बताया जाता है कि इसका जो ऊंचाई है वो 2000 फीट की है। और ऊपर जो है एक हादसा हो जाता है, केबिन आपस में टकरा जाती है और अचानक से बैलेंस गड़बड़ाता है और जो हादसा है वो हो जाती है। तकरीबन केबिन के टकराने से रोपवे रुक जाता है और तकरीबन 46 लोग फंस जाते हैं, तीन लोगों की मौत हो जाती है, जिसकी तस्वीर आपने देखी होगी। हेलीकॉप्टर के माध्यम से, वायुसेना के माध्यम से, एनडीआरएफ की टीम के माध्यम से जो आ, आ, लोग थे वो प्रयास कर रहे थे कि कैसे लोगों की जान बचाई जाए। अभी हम जब यहाँ मौजूद हैं कुछ महीने के बाद, आज जो है फरवरी का महीना है, तो आज सत्ताईस तारीख है और आज 27 फरवरी को आप जब ये तस्वीर देख रहे हैं तो यहाँ वीरान है। दरअसल यहाँ पर जो है सो भीड़ काफ़ी हुआ करती थी। अब हम आपको पीछे की तस्वीर जो है, आगे की तस्वीर दिखाते हैं। आप रोपवे को आप देख रहे थे, हालांकि थोड़ा सा इधर आप देख लीजिए कि ये रोपवे की तस्वीर है। हालांकि एक भाई साहब यहाँ बैठे हैं, कुछ कहने से इनकार कर रहे हैं क्योंकि इनको देख रेख में अभी रखा गया है। हालांकि रोपवे पूरी तरीके से बंद है। अब आप इधर देख सकते हैं गुलजार हुआ करता था ये जगह, लेकिन अब ये जगह जो है पूरी तरीके से वीरान हो गया है। वीरान होने की वजह है कि यहाँ जो रोपवे है ये एक तरीके से समझिए कि पर्यटन का बहुत बड़ा क्षेत्र था। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब झारखंड में सबसे बड़ा जो रोज़गार का जो सबसे बड़ा साधन है वो एक तरीके से पर्यटन क्षेत्र ही रहा है। वैसे में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने लगातार ये प्रयास किया है कि कैसे उसको बढ़ावा दिया जाए। और शायद यही वजह है कि झारखंड में जहां पर्यटन की असीम संभावनाएं हैं, उन संभावनाओं को देखते हुए ये तस्वीर जो है बहुत कुछ बयां कर रही है। इतने महीने बीत जाने के बाद भी अब जो त्रिकुट पहाड़ का जो ये रोपवे है वो पूरी तरीके से बंद है। आ, ये देख सकते हैं, ये जो तस्वीर है ये आप देख रहे हैं, ये पूरी तरीके से बंद है।
10 अप्रैल को जब ये हादसा हुआ, इस हादसे ने कई लोगों के दिल में इस बात का खौफ जो है अंदर से डाल दिया है कि भैया अगर आप त्रिकुट पहाड़ जाते हैं तो शायद किसी तरह के और भी घटना आपके साथ घट सकती है। हालांकि ये जांच का विषय है, अभी तक जांच चल रही है, क्यों ये हादसा हुआ और क्यों इस तरह की जो घटनाएं घटी हैं, इन तरी इन विषयों को लेकर के लगातार आप कई चैनलों के माध्यम से खबरें देख रहे होंगे। लेकिन आज जो हम परिस्थिति दिखा रहे हैं वो झारखंड की बदहाल तस्वीर को आपको हम बताना चाहते हैं कि आप ज़रा सोचिए कि झारखंड में जहां पर्यटन क्षेत्र को बढ़ाने के लिए असीम संभावनाएं हैं, वहां कई महीनों से त्रिकुट पहाड़ का ये रोपवे बंद है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जब इस रोपवे में हादसा हुआ तो इसके जो मैनेजमेंट करने वाले लोग थे वो क्या कर रहे थे। तो ये जो रोपवे है उसकी जिम्मेवारी जो है Damodar ropeway and infra limited को दिया गया था। ये उन्हीं के द्वारा डिज़ाइन भी किया गया था जैसा हमें जानकारी है, और उन्हीं के द्वारा ऑपरेट हो रहा था। तो ये जो दामोदर रोपवे के जो जो ये कंपनी है या इनके जो लोग हैं उन पर कहाँ तक कार्रवाई हुई है, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। और हालांकि जब ये टूरिज़्म सेक्टर के अंदर आता है तो जो पर्यटन मंत्री हैं उनको विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए था कि कम से कम इस तरह की अगर स्थिति हो रही है तो किसी का जो मैनेजमेंट है या रिपेयरिंग है या किसी तरह की त्रुटियां आ रही हैं, जांच करनी है। चूँकि ये एक इलेक्ट्रॉनिक तरीके से समझिए कि रोपवे जो है वो तकरीबन 2000 फीट की ऊंचाई तक जाता है आता है, तो मेंटेनेंस जो इसका है वो ठीक ढंग से होना चाहिए था। अगर वो ठीक ढंग से नहीं हो पाने की वजह से भी ये हादसा जो है एक तरीके से हुआ है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इस हादसे ने तो सवाल कई खड़े किए हैं। हालांकि जो पदाधिकारी हैं वो अपने तरीके से जांच कर रहे हैं, क्या इसकी कमी पाई गई होगी, क्या इसकी वजह रही हुई कि जो है तीन लोगों की मौत हो गई, छियालीस लोग जो है वो फंस गए। सवालों के फहरिस्त में कई तरह के सवाल हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि झारखंड जो सबसे बड़ा भूमिका आने वाले दिनों में भविष्य देख रहा है कि जहां पर्यटन की अपार संभावना है, वहां एक पर्यटन क्षेत्र त्रिकुट पहाड़ है, जो बाबा धाम, जो आप समझ सकते हैं कि बारह ज्योतिर्लिंग में से एक देवघर है, जहां बैजनाथ धाम है, उससे तकरीबन 40 किलोमीटर की दूरी पर बासुकीनाथ धाम है। और ये एन एच एक सौ चौदह ए समझ लीजिए दुमका मुख्य मार्ग को जोड़ने वाली ये सड़क भी है। और उस सड़क के बगल में एक बहुत ही खूबसूरत पर्यटन क्षेत्र है, जहाँ पर एक मंदिर भी है, काफ़ी संख्या में लोग आते हैं, वहाँ ये रोपवे है। यानी काफ़ी संख्या में एक तरीके से अगर देखिए तो लाखों की संख्या में साल भर का अगर आंकड़ा जुटा लिया जाए तो बहुत भारी मात्रा में लोग यहाँ पहुँचेंगे और एक बहुत बड़ा राजस्व जो है इस पर्यटन क्षेत्र में लोगों को, लोगों के माध्यम से सरकार को मिल रहा था। लेकिन अब ये बंद है।
10 अप्रैल के बाद से ये बंद है और इतने महीने बीत जाने के बाद ये बंद है तो सवाल कई हैं। हालांकि ठीक ढंग से इसे जब तक इसकी शुरुआत नहीं हो जाती है और लोगों के अंदर जब तक विश्वास ठीक ढंग से नहीं हो जाता है तब तक शायद ये रोपवे बंद रहे। लेकिन सरकार को चाहिए कि जो चीज़ें घटना कहीं भी कभी भी घट सकती है आ, उसको देखते हुए ठीक ढंग से इसे शुरू करना चाहिए। साथ ही जब भी इस तरह की शुरुआत की जाए, रोपवे कहीं भी बनाए जाएँ तो उसका मेंटेनेंस से लेकर जो तमाम तरीके के जो इंफ्रास्ट्रक्चर हैं उसके उसके मजबूत होने चाहिए। तमाम तरीके के जो जांच हैं परस्पर रूप से होने चाहिए, किसी भी तरह का हादसा ना हो इसका ख्याल रखा जाना चाहिए। और जो आ, केबिन होता है, जिस केबिन में पैसे ज़्यादा लेने के चक्कर में ज़्यादा लोगों को भर दिया जाता है केबिन के अंदर, जिसमें अगर कैपेसिटी चार लोगों की है वहाँ अगर आठ लोगों को भर दिया जाए तो सोचिए कि स्थिति क्या होगी। तो जो कैपेसिटी है, जो रूल है, जो रेगुलेशन है, उसके तहत अगर चलाया जाए तो रोपवे फिर से शुरू हो सकता है और पर्यटन के क्षेत्र से फिर यहाँ पर लोगों को रोज़गार मिल सकता है और जो राजस्व है सरकार को वो भी मिल सकता है, लेकिन ठीक ढंग से चलाने चाहिए। हालांकि तीन लोगों की जो ये मौत हुई है और छियालीस लोगों की जो सांसें अटकी थी, ये अपने आप में कई सवाल खड़े करती है। विश्वास फिर से लोगों को कर पाना शायद मुश्किल होगा, लेकिन फिर से इसे शुरू करना शायद बेहतर हो सकता है। ये हमारी एक निजी राय है। हालांकि बाकी जांच जो है प्रक्रिया वो चल रही है और तमाम तरीके के जो बातें हैं वो यहाँ पर हुई है, लेकिन ये वो जगह है जिस जगह ने कई सवाल खड़े किए। हम यहाँ से आपको एंड कर देंगे कि अब समझ लीजिए कि ये जो आप देख रहे हैं ये नज़ारा कुछ यहाँ पर काफ़ी भीड़ हुआ करती थी, काफ़ी भीड़ हुआ करती थी, लंबी लंबी लाइनें हुआ करती थी, लेकिन अब ये जगह जो है सो वीरान हो गया है। यहाँ कुछ लोग अब आते हैं, त्रिकुट पहाड़ अभी भी लोग आते हैं क्योंकि यहाँ मंदिर है, प्राचीन मंदिर है, शिव मंदिर है, इस वजह से पूजा करने के लिए लोग यहाँ आते हैं, मंदिर की वजह से आते हैं। लेकिन पर्यटन क्षेत्र के दृष्टिकोण से यहाँ अब जो है, जो रोपवे जो दूर से आपको दिख रहा है, इस रोपवे में अब यहाँ पर कोई नहीं आता, यहाँ अब ये वीरान है। कई लोगों को यहाँ रोज़गार भी मिल सकता था, जो मिला भी था, अब वो बंद है। रोपवे बंद होने की वजह से कई चीज़ें बंद है, यानी वो हादसा भी लोग जब याद करते हैं तो उनकी रूह कांप जाती है और वो दृश्य भी रूह को, को फिर से एक तरीके से वहीं ले जाता है जहां आप उस तस्वीर को देखे थे, हेलीकॉप्टर से गिरते हुए वो तस्वीर कई सवालों के साथ। आ, हम भी कुछ कह पाने में असक्षम हैं, लेकिन फ़िलहाल हम यहाँ से तस्वीर आपको दिखाने का प्रयास कर रहे थे। हम खबरें और भी आपको दिखाते रहेंगे। बने रहिए समाधान इंडिया के साथ। अपने सहयोगी शशि जी के साथ मैं विकास यादव।